नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रंजीत है और आप देख रहे हैं Household product 02। दोस्तों आज हम यूनिक प्रोडक्ट का Business करना सीखेंगे। यूनिक प्रोडक्ट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसका Business बहुत कम लोग करते हैं और जानने के लिए तो पूरी दुनिया इसे जानती है, पर Business के नाम पे इसे करने वाले गिने चुने लोग हैं। तो आज हम इसी यूनिक प्रोडक्ट के बारे में जानकारी लेंगे। दोस्तों आज का वीडियो शुरू करने से पहले करता हूं आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह के Business आइडिया और प्रोडक्ट रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलती रहे। साथ में दोस्तों अगर आप लोगों में से जो भी बंदे क्लीनिंग या कॉस्मेटिक से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट्स की ट्रेनिंग करना चाहते हैं, प्रैक्टिकल बनाना चाहते हैं, वो मुझे कॉल करके अपनी ट्रेनिंग को बुक कर सकते हैं। दोस्तों आज का प्रोडक्ट वो है जिसे हम मार्केट से परचेस करते हैं बहुत ही कम भाव में और उसे रीपैक करके अपना प्रोडक्ट्स बना के अपना नाम दे के उसे मार्केट में सेल करते हैं। इसको सेल करने वाले बंदे कितने हैं? ना के बराबर। जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही कहा था, तो मार्केट से इसे आपको परचेस करना है केवल दस रुपये किलो में और इसे सेल करना है सौ ग्राम डेढ़ सौ रुपये तक। आप इससे ऊपर भी सेल आउट कर सकते हैं, मार्केट में और भी बंदे हैं जो उसके ऊपर भी सेल करते हैं, लेकिन आप सौ से डेढ़ सौ रुपये में इसे सेल करिए। लेकिन इसी तरह सेल नहीं करना है, इसे पैकिंग करना है। पैकिंग करके अपना नाम दे के फिर इसे सेल करें। मार्केट में कहाँ कहाँ इसे सेल कर सकते हैं? इसे सेल कर सकते हैं आप अमेजॉन से, फ्लिपकार्ट से, यानी प्लेटफॉर्म जितने भी ऑनलाइन के हैं वहाँ से सेल आउट करिए, या फिर आपके रिटेल मार्केट और होलसेल मार्केट या पार्लर वगैरह में इसे सेल आउट करिए। शुरुआत में दोस्तों इस प्रोडक्ट का नाम मैंने इसलिए नहीं बताया हूँ क्योंकि आप लोगों में से कुछ लोगों को हो सकता है कि ये प्रोडक्ट न जमे करने के लिए, लेकिन ये आपकी इच्छा के ऊपर है कि कौन सा Business करना है कौन सा नहीं। इसलिए मैं सोचा पूरा इन्फॉर्मेशन दे दूं, उसके बाद प्रोडक्ट का नाम बताऊं। दोस्तों इस प्रोडक्ट को बोलते हैं चारकोल। चारकोल मार्केट में आपको मिलता है। चारकोल लाना है, इस तरह के डिब्बे में रखिए या फिर इस तरह के बॉक्स में रखिए, जो कि मार्केट में इस तरह के अमेजोन पे या फ्लिपकार्ट पे बॉक्स बिक रहे हैं। आपकी मटेरियल इस सौ ग्राम के बॉक्स में लगती है एक रुपये की, क्योंकि दस रुपये किलो के हिसाब से एक रुपये का ही सौ ग्राम आता है और आपके बॉक्स की कीमत होती है दस रुपये, यानी ग्यारह रुपये की लागत वाले चीज़ को आप मार्केट में सौ से डेढ़ सौ रुपये में बेच सकते हैं और अच्छा खासा इनकम कर सकते हैं। इसलिए मैंने अभी तक इसका नाम नहीं बताया था। आप मार्केट में देख लीजिए, इंडिया मार्ट पर देख लीजिएगा, मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट दे देता हूँ, आप देख लीजिए, अभी भी स्क्रीन पर आपको दिखाई देता होगा। ये मार्केट में बहुत ही कम रेट में मिलते हैं और इसे परचेस करके आपको क्या करना है, आपका पैकिंग करना है। इस तरह के बॉक्स में पैक कर लीजिए और इस तरह के बॉक्स में पैक करने के बाद इसे मार्केट में सेल करिए। चाहे आप होलसेल में सेल कर सकते हैं, रिटेल में भी कर सकते हैं या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं मार्केट में। अगर आप Business करना चाहते हैं कम लागत में ज़्यादा प्रॉफिट लेके, तो इस तरह के Business को जरूर आप करें। दोस्तों अगर आपको आज की ये Business आइडिया पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और मेरे नेक्स्ट वीडियो का जरूर वेट करें। तब तक के लिए धन्यवाद।